मैंने एक हफ्ता पहले एक वीडियो अप्लोड करी थी बिग स्कैम एक्सपोस के नाम से तो आपके एसाब से इस पूरी लडाई में कौन सही है कौन गलत है नहीं सिर्फ यह नहीं बूलना है कि आप प्रॉपर लॉजिकली यह बताना है कि अगर मैं सही हूं तो क्यों हूं और क्योंकि जब हम 11th और 12th में थे अभी में UPSC कर रहूं यहां पर तो जब हम 11th और 12th में थे तो मेरे भाई को भी ऐसे लोगों ने अप्रोच किया था मुझे भी कई बारी अप्रोच किया था वहां पर आपने देखा होगा किस तरीके से मोटिवेट किया जाता है कैसे एक इ तो हमेशा उसके स्टेटर्स पर मुझे यही दिखता था कि कोई BMW के साथ फोटो पोस्स करें एक्जाक्ली गाइस आम नट लाइन तो कोई Mercedes के साथ डाल रहा है तो भाई ने भी मुझे कल यह बात बताए कि यह सब सब फेक होता है अगर प्रोड़क बेचना तो आप सिंप् विवेक बिंद्रा के बीच में है जबकि ऐसा कभी था ही नहीं यह कुछ लोग समझ रहे हैं या वो खुद समझ रहे हैं यह रडाई एक्चुल में सच और जूटकी है यह रडाई एक्चुल में सही और गलत की है तो इसने भी कुई अपनी टेक्टिक्स निगा लिए तो इसमें गलत क्या है कुछ बताना चाहिएगा कि इसमें कुछ गलत है नहीं है या इसा ही है सर बेसिकली समें सबसे पहले हमारे लोग 18 तो 25 के एज ग्रूप के बच्चों को टार्गेट किया जाता है और इसमें उनको सेमिनार तक ले जाया जाता है और उनको जब अबरदस्ती आप अपने कुछ भी बेच रहे हो उन्हें फंसा दिया जाता है सर अजीब ताइब को हम म्यूजिक वगारा चल ले होते सेमिनार में मैं खुद भी जोइन किया था कंपनी में और वो बोलते थे कि आपको आपकी दाढ़ी आने से पहले आपकी गाड़ी आ जाएगी आई? नहीं सर सर सबते पहले मैं यह कहना चाहूंगा क्यूंकि जिस आपने Big Scam वीडियो अपलोड की YouTube पे उसमें आपने नाम किसी का बताया ना कंपनी का नाम लिया तो आगर मैं जैसे चोरी कर रहा हूं आप चोर चोर कह रहे हैं अगर मैंने वह गलती की है तो obviously मैं चिड़ूँगा उस बास से आप अगर नाम लेते तो गलत था कंपनी का या उनका या किसी specific person का तो गलत होता आपने नाम तो नहीं लिया, और अगर नाम नहीं लिया है आपने, और अगर मैं गलत हूँ, तो मैं चुड़ूँगा. तो कोई कोर्स बेचना या प्रोड़क्त बेचना कोई गलत नहीं है, लेकिन प्रोड़क्त का अगर आप 50,000 का बेच रहे हो, तो उसके उकात भी होनी ची उतरी, उनके प्रोड़क्त की उकात है 100 रुपे की लेकिन बेचने 50,000 में, सर, एक पॉइंट और में शेर करना चाहूँगा, लएक किसी को पसंद नहीं आया, और आप उससे कह रहे हो कि आप दूसरों को सेल करो, तो वो उससे ही बड़ा स्काम है, असली स्काम ये है, ध्यान से समय लो सब लोग, कि एक प्रोड़क्त जो आपको पसंद नहीं आया, आप अपने पैसे वापिस मांग रहे हो, लेकिन आपको कहा जा रहा है, अगर आपको अपने पैसे वापिस चाहिए, तो अपने जैसे और चार बेवकूप पकड़ करके लाओ, और उस पर 30%, 35% जो भी है कमिशन लो, और जो अपने पैसा लगाया, वो पूरा पैसा आपको वापिस, ये स्कैम है, अचा इसी में अगर कोई जैन्विन प्रोडक्ट हो, तो क्या ये स्कैम है, नहीं है, ये भी ध्यान से समझ लेना, तो मज़े की बात ये है कि जब मैंने स्कैम को एक्सपोज किया, तो ऐसी हजारों कमपनीज हैं इंडिया में, उन में से सिरफ एक ही कमपनी वाले और उस कमपनी का मालेक नहांद हो करके मेरे पीछे पड़ गया, इसका मतलब क्या निकालोगे, अब आखर करकर कह रहें कि बताओ इसमें स्कैम क्या है, तो ठीक है, मैं बताता हूँ, स्कैम क्या है, आज अच्छे से बताता हूँ, और पूरी दुनिया बो सब्तंबर को मुझसे agreement पे sign करवाए और बोले कि आपका यह case है हम solve कर देंगे जो आपका बाकी payment है वह हम आपको refund कर देंगे चातर एक के बाद हमारा agreement हुआ मुझे settlement agreement दिया कि आप agreement पे sign करो इसको अच्छे से read करो पढ़ो इसको और आप sign कर के हमें भीजो तब हम आपका पैसा है वो हम आपको refund कर देंगे मेरा जो भी पैसा है maximum जो है 35,000 मेरा पैसा बड़ा बिजनस में भी बाकी है लोस तो अगर मैं बोले तो मेरा cash का 1 lakh का एक लाग का मेरा लोस हुआ है दो साल के दर एक साल मैंने फुल काम किया डिम्टेवी पैसा खर्च किया आना जाना बहुत स्टर्ग किया लेकिन पैसा न नाम है तो उन्होंने मुझे को एक्रिमिंट दे और बोला कि 40,250 जो अमांट है वो आपके हम अकॉंट में ट्रांसफर कर देंगे जब आपको एक्रिमिंट साइन करके हम भी भेज़ोगे उसके बाद हैं तो मुझे दो तीन दिन बोलते रहे सर कल होगा परसों होगा 24 गंट जोब देख सकते हो कि कितना बड़ा मेरे साथ फ्रोड हुआ है तो अगर आपको भी ऐसे सेट्रमेंट दिया जाता है कि आप साइन करिए और आपको पैसा में रिफंड दे देंगे तो मेरे दोस्तों यह बिलकुल कि भूल को भी मत करना पहले आप उनको बोलो कि पहले पेम पैसा नहीं किया मैं रिफंड नहीं किया है इसले आप वीडियो बनाना जांवा घृप नहीं हो सकता है इससे जद्धा बुरा हमारे साथ नहीं हो सकता है और ना भी वो कर सकते हैं जितना बुरा होना था वो हमारे साथ हो चुका है मैं जब भी IBC के बारे में सोचता हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा पैसा भी बरबाद हो गया, मेरा टाइम भी बरबाद हो गया, मैंने ट्रस्ट किया था विवेक बिंदाजी पर, मेरा ट्रस्ट भी चला गया, और मुझे सुसाइडल थौट आते हैं, और मैं अगर कमपन के बाद, वो वीडियो से रिलीज होते जाएंगे, इसमें मैंने बताया है कि किस तरीके से, मैंने ड्र विवेक बिंदाजी का, वो सब भी लगा दिया कि मेल पर कि मैंने पैसा डाला था, और मेरा चैनल श्ट्राइक पढ़वा दी गई है, और मुझे बोलने की भी वो नही अगर बड़ा बिजनस की टीम मुझे मेरा पैसा नहीं लोटाती है, तो मेरे पास कोई आप्शन नहीं रहेगा, क्योंकि मुझे अभी फिलाल में वो पैसा चाहिए, कैसे भी करके, क्योंकि जिन लोगों से मैंने पैसा लिया है, वो लोग डे नाइट मुझे परिशान कर र लग लग लोगों की, और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, जिन्होंने ब्याज पर पैसा लिया है, हम लोग शाथ समझ भी नहीं सकते कि इन लोगों के उपर क्या बीत रही है, और ऐसी एक दो नहीं, बहुत सारी वीडियो हैं, आप जा करके यूट्यूब पर सर्च कर सकते ह कि इनसान है कौन, यह अपने नाम किया कि क्या लगाते हैं, डॉक्टर, जब यहां पर यह आए थे, तो मुझे लगाते हैं, डॉक्टर है, लेकिन बाद में जब मैंने रिशर्च करी, अभी पिछले एक हफते में सब जो हुआ है, तो मुझे पता लगा, इन्होंने कोई MBBS नहीं किया है, इंडिया की किसी भी उनिवरस्टी से, या USA UK से कहीं से कुछ नहीं किया है, कहां से डिग्री मिली है, कैसे मिली है, वो अगर आप, थोड़ा सा रिशर्च करोगे, तो आपको समझा जाएगा, किसने बोला पाकिस्तान से, भी देखो, मैं आपको हिंट देता ह है ऐसे इंडिया का एक नेबर है अभी काम करते हैं अब लीगली बात करते हैं कि स्कैम है या नहीं कि मतलब हमारी कंट्री का जो लौ है वो क्या बोलता है उसको स्टडी करते हैं उसके लिए मेरे पास में कुछ डॉक्यमेंट्स है इसका मैं लिंक दे दूँगा अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे तो आप क्लिक करके डिरेक्ली जा करके गर्मेंट की जो वेबसाइट्स है वहाँ पर जा करके देख सकते हैं पढ़ सकते हैं यह मैं नहीं कह रहा हूँ हमारी कंट्री की गर् करेके यह आज से नहीं चल रहे हैं यह पिछले सौ साल से चल रहे हैं तो इसके लिए 1978 में एक बना था जिसको बोलते हैं प्राइज चिट एंड मनी सर्कुलेशन आप जहां पर के इस तरह की जो मनी सर्कुलेशन स्कीम होती है या पिरामिट स्कीम होती है उन सब को बैन कर दिया गया था मतलब क्या कि अगर आप एक कंपनी खोलते हो और किसी से पैसा लेते हो इसमें आपको कितना मिला 30,000 70,000 किसको मिला company को तो इस scheme इस तरीके से आगे बढ़ती रहती है यानि वो जो पैसा आ रहा है वो ही पैसा public से ले करके public में ही rotate कर दिया जाता है और एक ऐसा point आता है जब जा करके पूरा का पूरा जो pyramid है ये collapse कर जाता है तो यहाँ पर जो लोग top पे बैठे होते हैं वो तो पैसा कमा लेते हैं बट जो bottom of the pyramid है उन सब का पैसा डूब जाता है और फिर या तो यह companies बंद हो जाती है या भाग जाती है पैसा ले करके past में ऐसा बहुत companies ने किया है उसमें से बहुत सारी companies के जो owners हैं वो आजेल में है तो ये एक proper scam है जिसको government ने ban किया हुआ है फिर सवाल उठता है कि जब ये ban है तो लोग कैसे कर रहे हैं देखो ध्यान से सुनो ध्यान से समझो आपसे अगर मैं पैसा लेता हूँ और आपको बदले में कुछ नहीं देता हूँ तो वो तो illegal है लेकिन मालनो मैंने आपसे पैसा लिया 50,000 रुपे बदले में आपको एक 50 रुपे का product दे दिया तो क्या वो legal है और illegal है हो गया ना confused तो ये एक loophole है ये जो law है उसके अंदर इसको ये लोग use कर रहे है मतलब government ने क्या कहा कि अगर आप किसी के घर का दरवाजा तोड़ते हो और अंदर जाते हो और चोरी करते हो तो आपको सजा होगी लेकिन ये लोग क्या बोल रहे है कि देखो दरवाजा लिखा है खिड़की नहीं लिखा है खिड़की से तो हम जा सकते हैं तो जो companies genuine है और जो fake है उसमें सबसे बड़ा फरक क्या होता है कि जो product है अगर लोग उसकी वज़े से join कर रहे है और वो ही advertising में कहा जा रहा है वो ही उसका owner कह रहा है तब तो वो genuine है मेरे हाथ में ये Reserve Bank of India का circular है इसमें clearly RBI ने यानि Reserve Bank of India ने caution किया है public against multi-level marketing activities इसमें मैंने कुछ points को highlight किया हुआ है उसको मैं एक बार आपको explain कर देता हूँ income under such schemes majorly comes from enrolling more and more members from whom hefty subscription fees are taken rather than from the sale of products they offer तो यह RBI का कहना है मतलब देखना ये है क्या वो जो product है और service है उसका जो price है वो market से थोड़ा ज़्यादा है या बहुत ज़्यादा है अब आपको भी बहुत मज़दा रवाइब दाता हूँ ये सिखा रहे हैं 10 दिन का MBA 10 दिन में कौन सा MBA होता है मतलब इसे साब से IIM और ये जितने top MBA colleges है उसकी preparation के लिए लोग कोचिंग में जाते हैं तैयारी करते हैं cat को crack करने के लिए उस सबकी तो कुछ ज़रूत ही नहीं है साक्षात विवेक बिंदराजी आपके सामने 10 दिन तक रोज प्रकट होंगे और आ करके आपको 10 दिन में MBA करा देंगे प्रोफेसर सहब एक बात बताईए आपने अपनी वीडियो में बोला कि एक image मैं 20,000 रुपे की बेच रहा हूँ तो क्या वो scam नहीं है और वो 50,000 का course बेच रहे है तो वो scam है इसका क्या मतलब है मतलब भाई साब ये है कि मेरी जो 20,000 की images है वो कौन खरीदता है आप में से कोई भी है जिसने आज तक मेरी कोई भी image खरीदी not even a single person तो हमारी images कौन खरीदता है जो बड़ी-बड़ी companies हैं बड़े-बड़े brands हैं जिनकी turnover हजारो करोड रुपे की है वो 20,000 रुपे की image खरीदते हैं क्यों खरीदते हैं क्योंकि अगर वो images हमसे नहीं खरीदेंगे और खुश शूट करेंगे तो उनका खर्चा आएगा 5-10,000,000 रुपे और वो image कितने में मिल गई? 20,000 रुपे में हमने जब वो शूट किया तो हमने 10,000,000 रुपे लगाया तब जाकर के 20,000 में एक image बेची तो इसमें किसका फाइदा है? उस कंपनी का भी फाइदा है और हमारा भी फाइदा है इसको बिजनस बोलते हैं देखते हैं, RBI और Government of India क्या कहते हैं उनके business model के बारे में The Reserve Bank has also said that acceptance of money under money circulation multi-level marketing, pyramid structures is a cognizable offense under the Price, Chit and Money Circulation Banning Act 1978 members of public coming across such offers, ध्यान से सुनना should immediately lodge a complaint with the state police ये RBI कह रही है कि अगर आपके साथ में ऐसा कुछ हुआ है तो आपको क्या करना है? You should immediately lodge a complaint with the state police अब एक और notification है जो बहुत important है In fact, most important है इस पूरी की पूरी discussion के लिए जितनी भी MLM schemes चल रही है pyramid schemes चल रही है, direct selling companies चल रही है affiliate marketing चल रही है कि वो legal है या illegal है ये कैसे समझा जाए तो इसके लिए Government of India ने 2021 में एक बहुत ही अच्छा step उठाया ये मेरे हाथ में एक notification है Government of India का Ministry of Consumer Affairs का उसमें क्या कहा गया है? ये total 13 page का document है जिसमें क्या कहा गया है The Central Government hereby proposes to frame Consumer Protection Direct Selling Rules 2021 2021 में आये थे ये इसके बारे में बहुत लोगों पता ही नहीं इसलिए ये scam इतने असानी से चल रहे है अगर पता हो तो इनकी दुकान दो दिन में बंद हुए है डिटेल में अगर आप जानना चाहते हैं इसमें क्या क्या लिखा हुआ है तो नीचे यहां पर description में आपको link बिलेगा उस पर click करके आप देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं इसको मैं बस short में कुछ points मैंने highlight करे हुए है वो आपको बताता हूँ जो समझना बहुत जरूरी है It applies to all models of direct selling whether it is multi-level, whether it is single level whether it is affiliate किसी भी structure से आप selling कर रहे हो तो आपको इन rules को follow करना है सबसे पहला rule क्या है It has no provision that a direct seller will receive remuneration or incentives for recruitment oblique enrollment of new participants in the direct selling business except as a result of sale of goods or services by them मैं इसको थोड़ा सरल भाशा में translate करके बताता हूँ इसमें कहा जा रहा है आप अगर एक direct selling company हो तो आपकी company में जो direct sellers है उनको जो पैसा मिल रहा है या incentive मिल रहा है या commission मिल रहा है वो नए members को enroll करने पर नहीं मिलना चाहिए बलकि वो मिलना चाहिए for sale of goods or services by them वो जो company goods or services दे रही है उसकी value क्या है अब ये कौन decide करेगा जिनों ने वो purchase किया अगर तो उन्होंने 50,000 का course purchase किया इनकी company से और वो सब satisfied है तो कोई problem ही नहीं है बट अगर उसमें से 99% लोग satisfied नहीं और अपना पैस वापिस मांग रहे हैं और ये पैस वापिस नहीं कर रहे हैं तो ये scam है ना बिंदरा जी आपने पूछा था ना क्यों है a scam तो बता रहा हो आपको इसमें कहा गया है इसमें कहा गया है इसमें कहा गया है मतलब कि कोई buyback का option होना चाहिए किसी company ने आपको 50,000 रुपे के कुछ products या services दे दी अब आप कहते हैं मेरे किसी काम की नहीं है तो अब आप उसका क्या करोगे उस company को एक buyback policy देनी पड़ेगी अब देखना ध्यान से सुनना ध्यान से समझना buyback आप किस चीज़ पर दे सकते हो जिसकी कोई market value हो मतलब कि government क्या कह रही है यहाँ पर कि आप कोई ऐसा product बेचो direct selling में जिसकी कोई market value हो क्योंकि अगर तीन महिने बाद वो इंसान आ करके कहता है कि यह लोग आपके products वापेस तो उस company को पता है कि यह products pad है तो यह products हम किसी और को दे देंगे तो ना company का नुक्सान हुआ ना customer का नुक्सान हुआ बट अगर कुछ आपने ऐसा बेच दिया है जिसकी कोई market value ही नहीं है For example, आपने एक course खरीदा इनसे अगर आप जा करके किसी को बोलते हो कि ए course मैंने 50,000 का लिया है आपको 5,000 का देती हो ले लो कोई लेगा 500 रुपे लेगा उन्होंने एक बहुत बड़ी गलती कर दी It was never meant to be Sandeep Maheshwari versus Vivek Bindra It was just an awareness video Zabardusti आ करके बीच में छलांग मारी हैं उन्होंने Zabardusti मेरा मकसद सिरफ किसी एक परसन को टार्गेट करना नहीं है बलकि सब को aware करवाना है कि देखो दुनिया में ऐसा कुछ हो रहा है तो बच करके रहो Miss Selling means recklessly misrepresenting a product or service in order to successfully complete a sale It also includes providing consumers with misleading information about a product or service This can involve omitting key information मतलब key information आप उनसे चुपा रहे हो about a product or providing information that makes the product appear to be something It is not मतलब कि अगर सरल भाशा में बोला जाए तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप दिखा कुछ और रहे हो और दे कुछ हो रहे हो उन्होंने अपनी एक वीडियो में नहीं पता नहीं कितनी वीडियोज में खुले आम खुद उन्होंने, विवेक बिंदरा ने खुल करके बोला है कि अगर आप महीने का 10 लाख रुपए नहीं कमा सके तो मैं आपके सारे पैसे वापिस कर दूँगा अब एक सबसे important clause आ रहा है इसके बाद मैं एक video play करूँगा clause number 7 का 2E एक particular clause है जो सबसे important है इस पूरे के पूरे circular में इसको ध्यान से सुनना ध्यान से समझना इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने उस कमपनी के साथ में क्या agreement किया है फर्क इससे पड़ता है कि law क्या है for example आप किसी के साथ में agreement करते हो किसी का murder करने के लिए तो आप court में जाकर यह नहीं बोल सकते थे कि हमारा agreement था क्यों क्यों क्योंकि जो country का law है वो किसी भी agreement के उपर है the law of the land supersedes all agreements तो आप लोग जो डर रहे हो ना कि हमने उनके साथ में contract sign किया है agreement sign किया है अरे पहले law को तो देख लो law क्या कहता है अगर law के हिसाब से वो गलत है तो गलत है no matter कि उसने आपके साथ क्या agreement किया है that agreement must be in line with the law of the land तो यह clause को मैं दुबारा से पढ़ूगा ध्यान से सुनना a direct selling entity and direct seller shall not refuse to take back deficient services deficient word का क्या मतलब होता है कोई भी ऐसी services जिसमें किसी भी तरह की कोई कमी है और जो consumer है वो कहता है कि यह जो आपने मेरे को course दिया है यह product दिया है service दिया है यह बिकार है किसी काम की नहीं है तो इस company को पैसा refund करना ही पड़ेगा यह मैं नहीं कह रहा हूँ हमारी country का law बोल रहा है अब यह जो मैंने आपको कुछ points बताए इसके according एक बार एक छोटी सी वीडियो को देखो बड़े प्रोफेसर की देखते हैं वो क्या बोलते हैं मैं आपको अपना WhatsApp का number दूँगा email address दूँगा आपके तो रिसक को खतम कर दिया न आपके तो रिसक को खतम कर दिया आपका रिसक तो रिवर्स हो गया गेम चेंज कर दिया पूरा इसलिए अब भी तुरंत फोन लगाएं और पूछे अपने counselor से के मैं अपने बिजनस में कैसे सफल होगा अरे आपसे बोल रहा हूँ पूछने में क्या जा रहा है पैसे तो नहीं लग रहे है फोन करने पे पैसे नहीं लगते पता लगाओ अभी फोन लगाओ और पूछो भाई मेरा बिजनस सफल कैसे होगा अगर मैं विवेक बिंदरा आपको आकके प्रॉमिस दे रहा हूँ 100% money back guarantee वो इसलिए दे रहा हूँ अमने money back guarantee launch करिये अगर कोई भी हमारे साथ IBC बनता है और वो चाहता है कि मैं पैसे कमा हूँ और वो हमारे साथ पैसे नहीं कमा पाता तो no questions asked उसका पैसा उसको वापिस कर दिया जाएगा that's got money back guarantee तब नहीं है किसी महिना यह बोल लेंगा जो हम बोल रहा है guarantee दे रहा हूँ 10,00 रुपे महिना पे आप पहुचेंगे नहीं पहुचे तो मेरे पास आके पैसा वापिस मांग लेगा बड़े बड़े claims कर दिये एक बड़ समयने की कोशिश करते हैं प्राक्टिकली पॉसिबल है या नहीं है इन्होंने कहा कि मैं अगर आपको महिने का 10,00 रुपे कमाने के लाइक नहीं बना सका तो अपने पैसे वापिस ले जाएए साल का 1 करोड रुपे अगर यह देना चाहते हैं आप लोग को और एक लाइक लोग इनकी कमपनी में जॉइन कर चुके है तो कितना पैसा चाहिए एक लाइक करोड रुपे तो हमारी टीम ने क्या किया इनके जो financials है उसको चेक किया कि अगर एक लाइक करोड देना है तो कमपनी की उनकी turnover होनी चाहिए नहीं दो-तीन लाइक करोड की क्योंकि वो भी तो कमाईगी ना उनकी turnover पता है कितनी है फिछले साल की 172 करोड अगर उसमें से माल लेते हैं 30% भी वो commission देते हैं अपने IBCs को कितना पैसे उन्होंने डिस्रिब्यूट किया इस्कीम में 50 करोड तो कितने लोगों के हाथ में आया एक एक करोड पचास बस और बाकी लोगों का क्या हुआ उनके हाथ में क्या आया जीरो कि अगर वो चाहे भी तो यह जो बड़े-बड़े claims कर रहे हैं इसको पूरा नहीं कर सकते पहले तो यह जो claims कर रहे हैं वो ही सब illegal है This is complete scam अरे यही तो उन सब लोगों ने किया जो हमारा देश छोड़ करके भाग गए है पब्लिक से पैसा ले लिया या बैंक से पैसा ले लिया और जब बैंक आया पैस वापिस मांगने के लिए जो उसका हक है सर हमें actions लेना चाहिए first of all FIR जिनके साथ हुआ है उन्हें FIR फाइल करना चाहिए लॉग को एक बार देखना चाहिए नहीं समझ आ रहा है तो जिसको समझ है लॉग की उसके पास जाना चाहिए उससे समझना चाहिए and petition नाम की चीज होती है public interest litigation तो वो फाइल करने चाहिए उनके खिलाफ जिससे जो यह scams हो रहा है वो खतम हो because morally यह गलत है जिनका पैसा जा रहा है वो depression में जाके गलत कदम भी उठा सकते है and इससे हमारे देश का यूथ खतम होता जा रहा है जो इस देश को आगे लेके जाएगा so जो legal actions है वो लेने चाहिए इस action को उन दो categories में divide कर रहे है एक वो जिनके साथ में scam हुआ है एक वो जिनके साथ में नहीं हुआ है माल लेते हैं एक लाख लोग हैं जिनके साथ में scam हुआ है यानि कि उनका पैसा ये company मार करके बैठी है और वापिस नहीं कर रही है तो उन्हें क्या करना चाहिए सबसे पहले जा करके F.I.R करनी चाहिए अगर वो पुलिस वाले F.I.R नहीं करते हैं तो उनको इस सारे circles दिखाने चाहिए कि भई R.B.I. नहीं कहा है आप ये लिख करके दे तो हमको कि आप F.I.R नहीं कर सकते इनके अगेंस्ट तो उन्हें F.I.R लॉज करनी ही पड़ेगी और अगर इंडिया के अलग-अलग parts में बहुत सारे लोग इस तरीके से F.I.R लॉज करते हैं तो जितनी भी higher authorities हैं लाइक C.B.I.E.D. वो सब action में आ जाएगी मतलब उनको भी idea लगेगा कि ये कोई छोटा मोटा scam नहीं है 500 करोड का scam है छोटा amount नहीं होता है और ये पैसा किसका है पब्लिक का है और पब्लिक में भी एक बार को माल लो किसी 50-60 साल के आदमी का होता तो मुझे इतना दर्द नहीं होता 18-19 साल के बच्चे गाए जिसकी जेब में 50 रुपए नहीं होते हैं तो पहला क्या है अगर आपके साथ में ऐसा कुछ हुआ है तो number one if I lodge करो number two अभी तक मैं इसमें directly involved नहीं था लेकिन अब हो गया हूँ तो अब आप लोग अकेले नहीं है मेरा एक simple सा plan है कि मैं अपने channel पर monetization on करूँगा महाँ से मेरे पास में कुछ पैसा आएगा मालो दो तीन महीने में मेरे पास में एक करोड रुपया आ जाता है तो इस एक करोड को मैं use करूँगा इंडिया की सबसे अच्छी law firm को hire करने के लिए जो की इन लोग को represent करेगी जिनके साथ इस scam हुआ है उसका पैसा कहा से आएगा मेरे channel पे जो ads run होंगी अगले दो-तीन महीने तक वहाँ से आएगा अगर उस पैसे की मुझे जरूत पढ़ी तो अगर उतना पैसा मैं खुद arrange कर पाया तो मैं ads on नहीं करूँगा लेकिन अगर मैं अपने base पे arrange नहीं कर सकता हूँ तो मैं ads on कर दूँगा तो तयार रहना कल को बोलना मत कि ads कहां से on हो गई जरूत पढ़ी तो मैं एक-दो महीने के लिए ads on करूँगा फिर बंद कर दूँगा जैसी मेरे पास में उतना पैसा आ जाएगा जितना उस law firm को देना है फिर वापिस से अगर मेरे पास में पैसा खतम हो गया उनको देने के लिए छे महीने बाद फिर से ads on कर देंगे अपने घर की खेती है क्या दिक्कत है तो अब आप लोगों क्या करना है जिनके साथ में स्कैम हुआ है हमको email करिए हमारे email ID है legal at sandeekmahishwari.com और आप लोग क्या कर सकते है जिनके साथ में स्कैम हुआ है RBI का हम एक link यहाँ पर नीचे description में post करेंगे एक तो in circulars का plus RBI के जितने भी offices हैं अलग-अलग states में वहाँ पर जो उनके representatives हैं उनका तो आप क्या कर सकते है जिनके साथ में ऐसा कुछ हुआ है एक letter लिखिए चोटा सा उसमें जो भी मन में है English में, Hindi में लिख दीजे कि आपके साथ में यह हुआ, यह हुआ, यह हुआ, यह हुआ और आपको अपना पैसा वापिस चाहिए लेकिन वो पैसा वापिस नहीं कर रहे हैं और साथ में सारे जो proofs हैं जो भी आपने payment करी जो भी आपका registration number है वो सब attach करिए इसको post करिए एक RBI में और एक Ministry of Consumer Affairs में अगर यह करते हैं तो क्या होगा सोचो उनके पास में हजारों letters पहुँच जाते हैं तो क्या होगा तो government की जो भी senior authorities हैं तो सब action में आ जाएंगी अगर आपको बहुत ज़्यादा डर लगता है कि पता नहीं क्या हो जाएगा क्योंकि यह आदमी है तो थोड़ा जीब अभी जो कल वीडियो में आया है ये इसने आकर के एक बार नहीं बार बार मुझे धंकिया दी है एक हफ़ते में देखो में तुम्हारे साथ क्या करता ह। भाई तू क्या करेगा कर ले अभी कर ले मैं नहीं डरता भाई दिखता निए मेरी आखों के पर मेरे को मत डर Kids कर बार बार तू अपनी आके दिखा कर दो हुँँँ.. अगर मेरे को एक्चुल में कुछ हो गया अगले एक हफते में तो सारा शक किस पे जाएगा कैसा प्रोफेसर है थोड़ा तो बुद्धी यूज़ कर थोड़ा तो लॉजिक नाम की चीज़ यूज़ कर पब्लीकली यहां करें मेरे को धंकाई चले जा रहा है क्या यह लीगल है अच्छा एक चीज़ ध्यान में रखने हैं आप लोगों को जिनके साथ भी है स्कैम हुआ है चाहे अब हमको इमेल कर रहे हैं चाहे आप कहीं पर भी इस तरह से लेटर भेज रहे हैं या इमेल भेज भी आप भेज रहे हैं जो भी प्रूफ है पेमेंट का वो साथ में अटाच करिए और अपनी कॉंटाक डिटेल्स प्रॉपर तरीके से दीजिए क्योंकि अगर आप हमको इमेल कर रहे हैं तो हमारी लीगल टीम आपको कॉंटाक करेगी आपके फैक्स को वरिफाइ करने के मतलब कि जब यह वीडियो अप्लोड होगी उसी दिन यह हैश्टाइग हर जगे ट्रेंड करना चाहिए हर यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में प्विटर पर इंस्टाग्राम पर हर जगे इसके बारे में बात होनी चाहिए उसके पीछे क्या वजह है क्योंकि जैसे यह वी इसे सब लोगों किया वह देश छोड़कर भागेंगे इसका टाइम नहीं देना है तो वह कब हो सकता है कि जब और की जितने भी सोशिल मिडिया पेजिज है तो आब इनको रोकने का टरीका है एक है इंसे सुनो इस आश्टाग को और यह आपर आभी जाएगा नीचे बीड दिख रहा होगा आपको हाश्टाग स्टॉप विवेक बिंद्रा रोको इसको भाई